How to reset and forgot Grameen Bank ATM pin. दोस्तों, अगर आप किसी भी कारण से Grameen Bank का एटीएम कार्ड का पिन भूल गए तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो को अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल में नया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप अपनी एटीएम मशीन पर जाइए। एटीएम मशीन पर जाने के बाद वहाँ पर आपको ठीक इस तरह से एटीएम मशीन देखने को मिलेगा। तो वहाँ पर आपको कार्ड को इस तरह से स्वाइप करना है। स्वाइप करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, प्लीज़ सिलेक्ट योर लैंग्वेज। तो यहाँ पर आपको लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। मैं सिर्फ इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इंग्लिश को सिलेक्ट करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, सिलेक्ट ए सर्विस। तो यहाँ पर बैंकिंग सर्विस, स्पेशल सर्विस, उसके बाद रजिस्ट्रेशन, उसके बाद सेट न्यू पिन, उसके बाद आईएमटी। तो यहाँ पर आपको सेट न्यू पिन पर क्लिक कर देना है। सेट न्यू पिन पर क्लिक करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please enter your registered mobile number. तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर टाइप कर देना है, जो आपका मोबाइल बैंक में है उसको टाइप करना है। टाइप करने के बाद यस पर क्लिक करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please enter your birth day. तो आपका बैंक में जो बर्थ डे है, जो डेट ऑफ बर्थ है, उसको यहाँ पर फिल कर देना है। फिल करने के बाद यस पर क्लिक कर देना है। यस पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please enter your proceed receive on your registered mobile number. तो आपका मोबाइल पर एक ओटीपी आया होगा, उसको यहाँ पर फिल करें। फिल करने के बाद यस पर क्लिक करें। यस पर क्लिक करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please enter your new pin. तो आगे का दिन में जो न्यू पिन रखना चाहते हो उसको यहाँ पर फिल करें। फिल करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please re enter your new pin. तो दोबारा उसको कन्फर्म करने के लिए टाइप करना है। टाइप करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, यहाँ पर बोल रहा है योर ट्रांजेक्शन इज़ सक्सेसफुल. तो इसी तरह से सक्सेसफुल हो जाएगा दोस्तों। आई होप ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल में नया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। Thank you for watching this video. तब तक के लिए बाय।